हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में Bihar SSC third CGL pre exam के बारे में बात करने वाले हैं कि BSSC third CGL pre exam किस महीने हो सकते हैं। साथ ही जानने वाले हैं कि एग्जाम होने से पहले आगे कौन सी प्रक्रिया होने वाली है, एग्जाम डेट नोटिस एग्जाम शुरू होने के कितने दिन पहले जारी किया जाएगा, इसके रिलेटेड भी आप लोगों को सारी जानकारी मिलने वाली है, इसलिए आप लोग वीडियो को पूरा अवश्य देखिएगा। तो चलिए आज का अपडेट स्टार्ट करते हैं। तो बिहार एसएससी थर्ड सीजीएल के लिए जो आवेदन आए हैं वे लगभग तेरह लाख के आसपास आए हैं, यानी कि थर्ड सीजीएल के लिए लगभग तेरह लाख के आसपास फॉर्म भरे गए हैं। तो थर्ड सीजीएल के लिए काफ़ी ज़्यादा फॉर्म भरे गए हैं, लगभग तेरह लाख के आसपास फॉर्म भरे गए हैं। तो इन तेरह लाख फॉर्म की अब स्क्रूटनी की जाएगी। सभी फॉर्म का स्क्रूटनी हो जाने के बाद रिजेक्ट लिस्ट जारी किया जाएगा। जिस भी कैंडिडेट का फोटो और सिग्नेचर के कारण फॉर्म रिजेक्ट किया जाता है उनका एक लिस्ट जारी किया जाएगा। फोटो और सिग्नेचर जिस भी कैंडिडेट के द्वारा गलत अपलोड किया गया है, साथ ही जिस भी कैंडिडेट के द्वारा डबल एप्लीकेशन किया गया है उनका एक रिजेक्ट लिस्ट जारी किया जाएगा। रिजेक्ट लिस्ट जारी होने के बाद जिस भी कैंडिडेट के द्वारा फोटो और सिग्नेचर गलत अपलोड किया गया है उन्हें फोटो और सिग्नेचर एक बार फिर से अपलोड करने का मौका दिया जाएगा। तो फोटो और सिग्नेचर के कारण जिस भी कैंडिडेट का फॉर्म रिजेक्ट किया जाता है उन्हें फोटो और सिग्नेचर अपलोड करने का एक और मौका दिया जाएगा। तो एग्जाम होने से पहले ये सभी प्रक्रिया आगे होने वाली है। ये सभी प्रक्रिया हो जाने के बाद ही एग्जाम डेट नोटिस जारी किया जाएगा। अगर बात करें एग्जाम डेट नोटिस एग्जाम शुरू होने के कितने दिन पहले जारी किया जाएगा, एग्जाम डेट नोटिस आप लोगों को एग्जाम शुरू होने के लगभग एक से डेढ़ महीने पहले देखने को मिल जाएगा। एग्जाम शुरू होने से लगभग एक से डेढ़ महीने पहले आप लोगों को एग्जाम डेट नोटिस देखने को मिल जाएगा। तो चलिए जानते हैं कि बिहार एसएससी थर्ड सीजीएल का प्री एग्जाम कब हो सकते हैं। तो आप सभी को पता है कि बिहार एसएससी सीजीएल का जो एग्जाम होने वाला है ये एग्जाम ऑफलाइन होने वाला है और बिहार में जो भी ऑफलाइन कॉम्पिटिटिव एग्जाम लिए जाते हैं वे सभी एग्जाम संडे के दिन ही लिए जाते हैं। क्योंकि संडे के दिन स्कूल कॉलेज बंद रहते हैं, इसलिए संडे को ही अधिकतर बिहार में ऑफलाइन कॉम्पिटिटिव एग्जाम लिया जाता है। चाहे वह सीएसबीसी आयोग हो, बीपीएससी आयोग हो, बीपीएसएससी आयोग हो या बिहार एसएससी आयोग हो, सभी आयोग के द्वारा संडे के ही दिन एग्जाम लिया जाता है। और बिहार एसएससी सीजीएल एग्जाम के लिए एक अच्छी बात है कि सीएसबीसी आयोग जो कि कांस्टेबल रैंक का एग्जाम करवाता है, वहीं बीपीएसएससी आयोग जो कि दरोगा रैंक का एग्जाम करवाता है, इन दोनों आयोग के द्वारा आगे कोई भी एग्जाम नहीं लिया जाएगा। इन दोनों आयोग के द्वारा जो भी नोटिफिकेशन जारी किया गया था उनका एग्जाम वगैरह ले लिया गया है। अब कोई भी नया नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है, इसलिए इन दोनों आयोग के द्वारा आगे कोई भी एग्जाम नहीं होने वाले हैं। तो ये B S S C C G L exam के लिए अच्छी बात है कि सी जी एल एग्जाम के लिए आगे सेंटर उपलब्ध कराने में उतनी परेशानी नहीं होगी। लेकिन 2022 में बीपीएससी के कई एग्जाम होने वाले हैं, जिनका कैलेंडर भी जारी कर दिया गया है। तो बीपीएससी के कैलेंडर में आप लोग देखेंगे कि सितंबर में बहुत ही ज़्यादा एग्जाम है, उसके बाद अक्टूबर में भी एग्जाम है, उसके बाद नवंबर में भी एग्जाम है। सितंबर में बीपीएससी के कई एग्जाम होने वाले हैं, उसके बाद अक्टूबर में भी थोड़े एग्जाम होने वाले हैं और नवंबर में भी होने वाले हैं। तो सीजीएल का एग्जाम सितंबर में होने का चांस ही नहीं है। उसके बाद बात करें अक्टूबर, तो अक्टूबर या नवंबर में ही बिहार एसएससी सीजीएल का एग्जाम हो सकता है। अक्टूबर या नवंबर में बिहार एसएससी थर्ड सीजीएल का प्री एग्जाम हो सकता है। सितंबर में एग्जाम होने का ना के बराबर चांस है। अक्टूबर या नवंबर में ही बिहार एसएससी थर्ड सीजीएल का प्री एग्जाम हो सकता है। इससे पहले सीजीएल का एग्जाम होने का बहुत ही कम चांस है। तो बिहार एसएससी सीजीएल एग्जाम के रिलेटेड जैसे ही को और लेटेस्ट अपडेट आएगी हम आप लोगों को वीडियो के माध्यम से जानकारी दे देंगे। इसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक करें। तो चलिए आज का वीडियो समाप्त करते हैं। वीडियो देखने के लिए आप लोग का धन्यवाद।